नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। नवरात्रि एक ऐसा समय होता है जिस समय खास चीज करके, खास टोने टोटके करके आप अपने जीवन के दुर्भाग्य को दूर कर सकते हैं और मिनटों में अपनी मनोकामना कामना को पूर्ण कर सकते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे नवरात्र में कागज पर सिर्फ ये लिखकर जला दे, जो भी मनोकामना होगी मिनटों में पूरी हो जाएगी। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर ले तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आजकल के समय में हर किसी को कोई न कोई परेशानी जरूर रहती है। ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है जो सुखी और संपन्न है, क्योंकि हर व्यक्ति को आगे जाने की और आसमान छूने की चाहत रखते हैं। इसी वजह से उन्हें कई सारी समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है। यही कारण है कि व्यक्ति परेशानियों से बचने के लिए हर किसी काम को पूरा करने की कोशिश भी करता है, लेकिन कई बार वो चाह कर भी इस चीज़ में सफल नहीं हो पाता है। वहीं कई बार आपकी कुछ ऐसी इच्छाएं होती है जिन्हें चाह कर भी आप पूरा नहीं कर पाते हैं। आज हम आपको एक ऐसे उपाय के बारे में बताएंगे जिसे नवरात्र के दिनों में करने से आपको हाथों हाथ सफलता मिलती है, मनोकामना पूर्ण होती है, दुर्भाग्य दूर होती है। यहाँ बताए गए इन उपाय को आप आसानी से कर सकते हैं। ये तुरंत असर दिखाने वाला उपाय है। हो सकता है 24 घंटे के अंदर ही आपकी इच्छा पूरी हो जाए। हर कोई अपने जीवन में परेशानियों से जल्द से जल्द दूर होना चाहता है। इस उपाय को करने के बाद आपकी इच्छा भी पूरी हो सकती है। ये इतना सरल है कि इसे कोई भी कर सकता है और साथ ही आपके जीवन में जो भी परेशानियां हैं वो तो कम होगा ही, वहीं साथ में अगर आपकी कोई मनोकामना है वो भी पूरी हो जाएगी। ये उपाय तो कई तरह से किए जाते हैं, लेकिन करने से पहले आपको इसके बारे में अच्छे से जानकारी होनी चाहिए, तभी आप इस उपाय को करें। ध्यान रहे कि ये उपाय आप सिर्फ शाम के समय ही कर सकते हैं, दिन के समय आपको ये उपाय नहीं करनी है। इसके लिए आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ, बहुत ध्यान से सुनिए। ये उपाय नवरात्रि में किसी एक दिन भी आपने कर लिया तो समझिए जीवन में आपको चमत्कार हो सकता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले एक सफ़ेद कागज़ लेना है और उस कागज़ पर अपनी परेशानी या फिर आपकी जो भी मनोकामना हो उसे लिख दें। उसके बाद आप थोड़ा सा गुगुल और लोबान लेकर गाय के उपले के ऊपर उसे रख दें और फिर उस कागज़ को जला दें। अगर आपको गाय के उपले ना मिले तो आप थोड़ा सा लोबान एवं गूगल के साथ किसी भी चीज़ के साथ जला सकते हैं। जब आप दोनों चीज़ों को रखेंगे, उसे जलाएंगे तो ये बिल्कुल भी उसी तरह जलेगा जिस प्रकार धूप बत्ती जलती है। और साथ ही यह भी ध्यान रखना है कि ये प्रयोग आपको घर के अंदर ही करना है और प्रयोग करते समय भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की प्रतिमा को सामने रखकर ही करना है और शाम में आपको लगभग सात बजे करना है, इस बात का ध्यान रखना है।
इस प्रयोग को करते समय जब धूप को जला लेंगे तो उसके बाद अपनी आंखें बंद करके मन ही मन जो भी आपने उस कागज़ के ऊपर लिखा है उसे आधे घंटे या नहीं तो फिर कम से कम पंद्रह मिनट तक आपको मन ही मन बोलना है। और ध्यान रहे कि यह उपाय शाम के करीब सात बजे के आसपास करना है। इस उपाय के करने के कुछ ही समय बाद आपको फर्क नजर आने लगता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। नवरात्रि किसी दिन अभी भी आपके पास समय है, आप एक दिन शाम के समय ये उपाय कर लीजिए। बहुत आसान है, कोई भी बहुत आसानी से कर सकता है। तो आपको ये उपाय अवश्य करना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इन उपाय को करके अपने जीवन में धन को आकर्षित कर सकते हैं, मनोकामना की पूर्ति कर सकते हैं, दुर्भाग्य को दूर कर सकते हैं।